स्वागत है आप सभी लोगों का इस लेक्चर सीरीज में। हम लोग भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का सुपर फास्ट रिवीजन करने वाले हैं। ऐसे प्रश्न जो बार-बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। पिछले लेक्चर में हम लोगों ने अपने प्रश्नों को जहां पर छोड़ा था, चलिए आज उसी के आगे स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। आपको यहाँ पर एक महत्वपूर्ण डेट लिखी गई है, 13 अप्रैल 1919। इस चीज़ को याद रखिएगा, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। ये जलियांवाला बाग कहाँ पर है? अमृतसर में है। इसे एक नृशंस हत्या का दिन माना गया था। हत्या होने से पहले लोगों के इकट्ठा होने का क्या कारण था? तो दो क्रांतिकारी थे जिनका नाम है सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल। इन्हें अंग्रेज़ों के द्वारा गिरफ्तार कर लिया गया था। इनकी गिरफ्तारी का विरोध करने के लिए हजारों लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए थे। और घटना कब की है? 13 अप्रैल 1919 की है, जिसमें अंग्रेज़ों ने अंधाधुंध गोलियां चलाकर हजारों लोगों को मौत के घाट उतार दिया था। तो इसलिए जलियांवाला बाग हत्याकांड को आप याद रखिएगा। और इन दो क्रांतिकारियों का नाम, नाम जो है सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल को भी याद रखिएगा। इन्हीं की गिरफ्तारी के विरोध में ये घटना हुई थी। आगे बढ़ते हैं। अशोक ने अपने शिलालेखों में किस समकालीन दक्षिण भारतीय राजा का उल्लेख किया है? तो अशोक ने अपने शिलालेखों में कुषाण का उल्लेख किया है, राजा कुषाण का उल्लेख किया है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी किस कृषक आंदोलन से संबंधित हैं? तो महात्मा गांधी चंपारण सत्याग्रह से संबंधित हैं। और ये चंपारण जो सत्याग्रह था यह एक कृषक आंदोलन था, यानी किसानों का आंदोलन था। तो महात्मा गांधी चंपारण के कृषक आंदोलन से संबंधित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस वेद में राज्यरोहण समारोह का विस्तृत वर्णन किया गया है? तो राज्यरोहण समारोह का विस्तृत वर्णन अथर्ववेद में किया गया है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा कि अथर्ववेद में राज्यरोहण समारोह का विस्तृत विवरण दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता में प्रमुख पत्तन कौन सा था? तो पत्तन का मतलब होता है बंदरगाह है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन था? लोथल था। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में है। तो गुजरात का लोथल सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। चलिए आगे बढ़ते हैं। कृष्णदेव राय कहाँ के राजा थे? तो कृष्णदेव राय दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य था, वहाँ के राजा थे। तो विजयनगर साम्राज्य के राजा कौन थे? कृष्णदेव राय। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बंग भंग आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो ये बंगाल में, जो कि आज़ादी के पहले उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो बंगाल था, जिसमें आपका बांग्लादेश और पश्चिम बंगाल दोनों शामिल हैं, वहाँ पर बंग भंग आंदोलन चलाया गया था। इसका क्या कारण था? पश्चिमी बंगाल और पूर्वी बंगाल के हिंदुओं का विभाजन करना और हिंदू मुस्लिम तनाव उत्पन्न करना, ये बंग भंग आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य था, जो कि किसके द्वारा? अंग्रेजों के द्वारा चलाया गया था। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब बंगाल को दो भागों में विभाजित कर दिया गया था। आगे बढ़ते हैं। एक बहुत ही प्रसिद्ध पेंटिंग है जिसका नाम है मोनालिसा। मोनालिसा की पेंटिंग को किसने बनाया था? तो मोनालिसा की पेंटिंग को लियोनार्डो दा विंसी ने बनाया था। तो लियोनार्डो दा विंसी ने मोनालिसा का पेंटिंग बनाया था। इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। अजंता की गुफाओं में किसका चित्रण किया गया है? तो अजंता की गुफाओं में जातक कथाओं का चित्रण किया गया है। ये जातक कथाएँ किस धर्म से संबंधित हैं? तो जातक कथाएँ बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। इसका चित्रण कहाँ पर किया गया है? अजंता की गुफाओं में किया गया है। बौद्ध शिक्षा का वर्णन किस ग्रंथ से प्राप्त होता है? तो बौद्ध शिक्षा का जो वर्णन है वो त्रिपिटक से हमें प्राप्त होता है। तो त्रिपिटक में बौद्ध शिक्षा के बारे में लिखा गया है, इस चीज़ को आप जानते रहिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पारसी धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? तो इस चीज़ को आप याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा कि जेदा अवेस्ता, जेंदा अवेस्ता ये पारसी धर्म का पवित्र ग्रंथ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चीनी यात्री फाहियान, एक चीनी यात्री था जिसका नाम था फाहियान, यह भारत आया था और किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। तो चीनी यात्री फाहियान चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिस प्रकार बीरबल अकबर के दरबार में रहते थे, ठीक है, उसी प्रकार तेनालीराम कृष्णदेव राय के दरबार में रहते थे। ये फैक्ट है, आप याद करिएगा। तेनालीराम किसके दरबार में? कृष्णदेव राय के दरबार में। कृष्णदेव राय कहाँ के राजा हैं? विजयनगर के राजा हैं। और बीरबल किसके दरबार में? अकबर के दरबार में रहते थे। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने सबसे पहले भूख हड़ताल कहाँ पर किया था? तो महात्मा गांधी ने सबसे पहले भूख हड़ताल अहमदाबाद आंदोलन में किया था। तो अपने अहमदाबाद आंदोलन में महात्मा गांधी ने सबसे पहले बार भूख हड़ताल किया था। आगे बढ़ते हैं। पंजाब का एक प्रसिद्ध विद्रोह है जिसका नाम है कूका विद्रोह। और कूका विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? बाबा राम सिंह ने किया था। तो बाबा राम सिंह ने कूका विद्रोह का नेतृत्व किया था। ये विद्रोह कहाँ का प्रसिद्ध विद्रोह है? पंजाब का प्रसिद्ध विद्रोह है। ऐसा कौन सा विद्रोह है जो सबसे कम समय तक चला था? तो सबसे कम समय तक चलने वाला जो विद्रोह है उसका नाम है पावना विद्रोह। तो पावना विद्रोह सबसे कम समय तक चलने वाला विद्रोह है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस ने किस समझौते के तहत मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन की मांग को मान लिया था? तो मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग को, ये मांग कौन कर रहा था? मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग कर रहे थे। कांग्रेस ने माना था। और कब माना था? अपने लखनऊ अधिवेशन में। लखनऊ अधिवेशन कब हुआ था? 1916 में हुआ था। तो 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस ने मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग के प्रथम पृथक निर्वाचन की मांग को मान लिया था, यानी मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी। आगे बढ़ते हैं।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस वर्ष संघ रचनात्मक परिवर्तन को स्वीकार किया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1920 में संघ रचनात्मक परिवर्तन को स्वीकार किया था। ठीक है, ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किस धातु से परिचित नहीं थे? तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग लोहे इस धातु से परिचित नहीं थे। आप जानते रहिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कांस से, कांसे से परिचित थे, इसलिए सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहते हैं, लेकिन ये लोग लोहे की धातु से परिचित नहीं थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला रेल अधिनियम कब बनाया गया था? तो पहला रेल अधिनियम 1905 में बनाया गया था। एक इंपॉर्टेंट डाटा है आपके लिए। सुभाष चंद्र बोस ने अंतरिम सरकार का गठन कब किया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने अंतरिम सरकार का गठन 1943 में किया गया, किया था। आगे बढ़ते हैं। हर्षवर्धन ने किस दक्षिण भारतीय राजा को हराया था? तो हर्षवर्धन ने पुलकेशिन द्वितीय को हराया था। तो हर्षवर्धन ने पुलकेशिन द्वितीय को हराया था और पुलकेशिन द्वितीय दक्षिण भारत का राजा था और हर्षवर्धन उत्तर भारत के राजा थे। आगे बढ़ते हैं। Lord William Bentinck, Lord William Bentinck और एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जिनका नाम है राजा राम मोहन रॉय। तो लॉर्ड विलियम बेंटिक और राजा राम मोहन राय दोनों लोगों ने मिलकर सती प्रथा का अंत किया था। और कब किया था? आपके अट्ठारह सौ उनतालीस, सॉरी, अट्ठारह सौ उनतीस में। तो अट्ठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत किया गया, सती प्रथा को अवैध घोषित किया गया। इसमें किन दोनों लोगों का प्रमुख योगदान है? लॉर्ड विलियम बेंटिक और राजा राम मोहन राय। इनको आप याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। ईस्वी पूर्व द्वितीय शताब्दी में, यानी द्वितीय शताब्दी ईस्वी पूर्व में कागज़ बनाने की जो कला है सबसे पहले किसने खोजा था? तो कागज़ बनाने की जो कला है सबसे पहले चीनियों ने खोजा था। और कब खोजा था? ईस्वी पूर्व द्वितीय शताब्दी में। तो ईस्वी पूर्व द्वितीय शताब्दी में कागज़ बनाने की कला की खोज चीनियों द्वारा की गई थी। आगे बढ़ते हैं। एक महत्वपूर्ण कथन है जो कहता है who lives if India dies, who lives if India dies. ये किसने कहा था? ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। जितने भी अगर आपको अंग्रेजी के कथन मिल जाएं तो वहाँ पर आप पंडित जवाहरलाल नेहरू टिक लगा दीजिएगा। ठीक है। दो प्रसिद्ध कलाकार हैं जिनका नाम है बीतपाल, बीतपाल और धीमन। ये प्रसिद्ध कलाकार हैं। ये किस युग में संबंधित हैं? तो ये पाल युग से संबंधित हैं। तो बीतपाल और धीमन जो एक महान महान कलाकार हैं भारत के, ये पाल युग से संबंधित हैं, इसको आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। चालुक्यों ने अपना साम्राज्य कहाँ पर स्थापित किया था? तो चालुक्यों ने अपना साम्राज्य दक्षिण भारत में स्थापित किया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये रॉलेट एक्ट के बारे में हम लोग ऊपर पढ़ चुके हैं, ठीक है, बहुत ही डिटेल में। तो रॉलेट एक्ट कब आया था? सॉरी, एक मिनट, सॉरी, रॉलेट एक्ट कब आया था? 1919 में आया था। और ये रॉलेट एक्ट प्रसिद्ध क्यों है? क्योंकि संदेह के आधार पर कभी भी किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता है। ऐसे इसमें कुछ विवादित बातें थी रॉलेट एक्ट में, वो जो कि 1919 में आया था, इसलिए इसका बहुत ज़्यादा विरोध हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने आज के अंतिम प्रश्न पर। एक बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है जो कि यहाँ तीन लाइनों में दिया गया है, इसको हम लोग आराम से पढ़ते हैं। अर्धनग्न वस्त्रों में गांधी जी द्वारा वायसराय के महल में चढ़ना एवं ब्रिटिश साम्राज्य के नुमाइंदों से बराबर की स्थिति में बैठकर अपना अधिकार मांगना एक शर्मनाक एवं मतली उत्पन्न करने वाली घटना है। ये किसने कहा था? ये विंस्टन चर्चिल ने कहा था। ये कब की बात है? 1931 की बात है, जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी इंग्लैंड गए हुए थे। और इन्हीं, यानी कि इन्हीं का मतलब होता है विंस्टन चर्चिल, तो विंस्टन चर्चिल ने ही महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा था। इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। तो आज के लिए हम लोग बस इतने ही प्रश्न रखते हैं। इसके आगे के प्रश्नों को हम लोग अपने अगले लेक्चर में सॉल्व करेंगे। ये सारे वन लाइनर प्रश्न हैं और बार-बार आपकी परीक्षाओं में आने वाले प्रश्न हैं। इसको आप ध्यान से पढ़ते रहिए, सारे प्रश्नों को आप रट लीजिए, आपकी परीक्षाओं में इनमें से कोई ना कोई प्रश्न अवश्य मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।